Hello everyone and welcome back to our YouTube channel, जहां पर हम पढ़ रहे थे INCOME TAX का सब्जेक्ट और ये सब्जेक्ट हम bcom के लिए पढ़ रहे हैं। अब बहुत सारे, अ, स्टेट्स में, अ, INCOME TAX का सब्जेक्ट अलग-अलग सेमेस्टर्स पे दिया हुआ है, लेकिन अगर तुम सिलेबस को जाकर कंपेयर करोगे तो सिलेबस 100% सेम है। अगर तुम कोई भी दुनिया का कोई भी दुनिया मतलब इंडिया का कोई भी यूनिवर्सिटी का जाकर देखो तो INCOME TAX का सिलेबस वहां पर भी सेम ही दिया हुआ है। तो अगर तुम ऑल ओवर इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हो तो तुम हमारे यूट्यूब चैनल से सभी सब्जेक्ट का वीडियो का क्लासेस कर सकते हो, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया सभी सब्जेक्ट का सिलेबस सेम है। बस फर्क इतना है कि रीअरेंज किया हुआ है टॉपिक को, टॉपिक आगे पीछे किया हुआ है और सब्जेक्ट को अलग-अलग सेमेस्टर में डाला हुआ है। जैसे कि अगर INCOME TAX हमारे यहाँ थर्ड सेमेस्टर में है तो, अ, मान लो छत्तीसगढ़ में हो सकता है वो फिफ्थ में हो, दिल्ली में हो सकता है वो सिक्स सेमेस्टर में हो, आसाम में हो सकता है फर्स्ट सेमेस्टर में हो, वेस्ट बंगाल में हो सकता है सेकंड सेमेस्टर में हो, लेकिन सब्जेक्ट कंटेंट सब कुछ 100% सेम है, चैप्टर आगे पीछे किया गया है। ठीक है, तो अगर तुम ऑल ओवर इंडिया के कोई भी यूनिवर्सिटी से हो तो तुम क्लासेस आराम से कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में हमसे कनेक्ट होने का सभी लिंक दिया हुआ है। बेटर होगा अगर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करोगे तो वहां पर तुम्हें सारा डिटेल अपडेटेड मिलता रहेगा। ठीक है, चलो हम शुरू करते हैं। आज हम लोग allowances which are partially taxable के बारे में बात करेंगे। इसके पहले वाले वीडियो जो बहुत दिन पहले अपलोड हुआ था उसमें हम लोग exempt, uh, allowances which are exempted उसके बारे में बात किए थे, कौन कौन सा वो अलाउंसेस जो एग्जेम्प्ट है। आज हम लोग बात करेंगे, अ, कौन कौन सा, नहीं, हम लोग इसके पहले वाले, अ, वीडियो में फुल्ली टैक्सेबल बात किए, आज एग्जेम्प्टेड बात करेंगे और नेक्स्ट वाले वीडियो में आज हम लोग पार्शियली टैक्सेबल बात करेंगे, नेक्स्ट वाले में हम लोग फुल्ली एग्जेम्प्ट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो होगा पार्शियली टैक्सेबल के बारे में। पार्शियली टैक्सेबल के अंदर दो टॉपिक है, एक तो मेन है हाउस रेंट अलाउंस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और दूसरा इसके साथ एक और अलाउंस है स्पेशल अलाउंसेस, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे हाउस रेंट अलाउंस क्या होगा। आज के टॉपिक में हम लोग, आज के क्लास में हम लोग पार्शियली टैक्सेबल वाला टॉपिक को पूरा कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला डिस्कशन है house rent allowance. House rent allowance क्या होता है? अब मान लो तुम पढ़ लिख कर बड़े इंसान बन गए और तुम्हें मान लो कोई कंपनी वाला बुला लेता है कहीं पर जॉब करने के लिए, मान लो चाहे वो दिल्ली में हो, चाहे मुंबई में हो, चाहे वो और कोई सिटी में हो, तुम अपने होम टाउन को छोड़कर कहीं और रह रहे हो और कंपनी का काम कर रहे हो, तो क्या ये कंपनी का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि तुम्हारे रहने का, तुम्हारे खाने पीने का और तुम्हारे बाकी सब वो चीजों का जुगाड़ करने का अधिकार कंपनी का है या नहीं है? अधिकार मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी है या नहीं?
तो कंपनी क्या करता है, जनरली अगर वो ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज को ले ले तो वो बिजनेस कब करेगा, कंपनी कब चलाएगा? अगर वो एम्प्लॉय के रहने वहने को देखेगा तो वो क्या करते हैं, कंपनीज हाउस रेंट अलाउंस दे देते हैं। हाउस रेंट अलाउंस मतलब तुम अपने घर को छोड़कर किसी और जगह में जा रहे हो, वहां पर तो तुम्हारा खुद का घर होगा नहीं, तुम वहां पर रेंट के घर पे रहोगे, भाड़े के घर पे रहोगे, पीजी में रहोगे या कोई एक अपना फ्लैट वगैरह लेकर रहोगे। तो उस केस में कंपनी क्या करता है, तुम्हें उस खर्चे का रिफंड दे देता है। खर्चे का रिफंड मतलब जो तुम रेंट पे करोगे वो तुम्हें रिफंड दे देगा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या होता है, तुम कितना रेंट पे किए ये कंपनी एग्जैक्टली कैसे पता लगाएगा। इस वजह से कंपनी क्या करता है, एक फिक्स अमाउंट एचआरए का एम्प्लॉय को दे देता और बोलता है अगर इससे कम में रह रहे हो तो अच्छी बात, इससे ज्यादा में रह रहे हो तो तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, हमें कोई लेना देना नहीं, हम एक फिक्स अमाउंट तुम्हें दे देंगे, तुम्हें उसका जो करना है वो करो। तो हाउस रेंट अलाउंस नाम का पैसा एम्प्लॉइज लोगों को मिलता है कंपनी से। अब जिनको हाउस रेंट अलाउंस मिलता है, अगर कोई भी पैसा मिलता है तो सरकार आ जाता है अपना हिस्सा मांगने, मुझे मेरा हिस्सा दे दो भाई, मुझे मेरा INCOME TAX दे दो। तो उस केस में उसमें कुछ एग्जेम्पशन का रूल बनाया हुआ है। अगर मान लो मैं एक एम्प्लॉयर हूं और तुम एम्प्लॉय हो, अगर मैं तुम्हें हाउस रेंट अलाउंस दे रहा हूं तो उस केस में तुम्हारे हाथ में वो हाउस रेंट अलाउंस टैक्सेबल होगा, क्योंकि वो तुम्हारे लिए पैसा तुम्हें रिसीव हो रहा है, वो पैसा जो रिसीव हो रहा है वो टैक्सेबल होगा, लेकिन उसमें कुछ राहत दी जाएगी तुमको। क्या राहत दी जाएगी? उसका लिमिट लगाया गया। अब देखो लिमिट को पढ़ते हैं। HRA granted to the employee is exempt to the extent of the least of the following. इनमें से सबसे कम जितना होगा वो तुम्हें एग्जम्पशन के तौर पे मिल जाएगा। क्या है? तीन तो कंडीशन है। पहला, house rent allowance HRA actually received for the relevant period, जितना तुम हाउस रेंट अलाउंस रिसीव किए हो वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सेकंड, रेंट पेड माइनस जितना तुम रेंट पे कर रहे हो, एक्चुअल रेंट जो तुम पे कर रहे हो, minus ten percent of salary for the relevant period, जो तुम्हारा सैलरी है वो सैलरी का दस प्रतिशत उसमें से माइनस कर देंगे, बाकी का हिस्सा तुम्हें क्या मिल जाएगा, तुम्हें डिडक्शन के नाम का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। या फिर fifty percent of the salary for the relevant period, या फिर fifty percent of the salary को तुम्हारा देखा जाएगा। अब इतना सारा तिगड़मबाजी क्यों किया गया है? सीधा से सीधा बोल देता पचास परसेंट ऑफ द सैलरी देना है, तो लोग क्या करते थे पता है, लोग इसमें गेम कर देते थे। सरकार का पैसा चोरी करने में लोगों को मजा आता है। लोग ये सोचते हैं किस तरीके से मैं INCOME TAX बचा लूं, किस तरीके से मैं कुछ ऐसा जुगाड़ कर लूं कि मेरा टैक्स बच जाए। तो सरकार भी चालाक है, सरकार बहुत प्रकार का कंडीशन लगा दिया ताकि अगर तुम इस कंडीशन से बच गए तो यहां आकर फंस जाओ, यहां बच गए तो यहां आकर फंस जाओ, कहीं ना कहीं तुम आकर फंस जाओ और वहां पर तुम टैक्स देने में मजबूर हो जाओ। तो गवर्नमेंट क्या किया, तीन प्रकार का कंडीशन लगाया और क्या बोला, ये तीनों में से जो लीस्ट होगा वो हम एग्जेम्पशन में दे देंगे, सबसे कम जो होगा वो हम एग्जेम्पशन में दे देंगे। अब इसमें भी क्राइटेरिया क्या कर दिया, सिटी वाइज अलग-अलग कर दिया, चार मेट्रोपॉलिटन सिटीज को अलग कर दिया, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई। अगर तुम दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में रह रहे हो तब तो तुम्हें ये तीन लिमिट लगेगा, लेकिन अगर तुम दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई को छोड़कर किसी और सिटी में रह रहे हो तो उस केस में तुम्हारे लिए अलग कंडीशन लगेगा। अलग कंडीशन में मजे का बात यह है कि पहला कंडीशन सेम है, दूसरा कंडीशन भी सेम है, सिर्फ थर्ड कंडीशन क्या है, डिफरेंट है। क्या डिफरेंट है, यहां पर 50% है तो यहां पर 40% है, बस हो गया, एक ही कंडीशन अलग है। मतलब अगर तुम मेट्रोपॉलिटन, चारों मेट्रोपॉलिटन सिटीज में दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई, चारों में से किसी एक सिटी में रह रहे हो तो तुम्हें 50% ऑफ द सैलरी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अगर वो सिटीज को छोड़कर किसी और सिटी में रह रहे हो तो 40% ऑफ द सैलरी एग्जेम्प्ट होगा। ठीक है, हाँ सर समझ में आ गया, आ गया समझ में, इतनी जल्दी आ गया समझ में? नहीं नहीं, ऐसे नहीं होता। हम एक एग्जाम्पल करेंगे, लेकिन उस एग्जाम्पल को करने से पहले कुछ हमें ध्यान में रखना है और बात, और मैं बता रहा हूं ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी bcom के बच्चे हैं सभी के लिए हाउस रेंट अलाउंस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये बहुत कॉमन है। हाउस रेंट, बाकी अलाउंस जैसे ट्रांसपोर्ट अलाउंस हुआ या कोई और प्रकार का अलाउंस, ये बहुत सारे कंपनी देता है, बहुत सारे कंपनी नहीं देता है, लेकिन हाउस रेंट अलाउंस दुनिया का 99% ऑफ द कंपनी अपने एम्प्लॉइज को देता है। तो इस वजह से ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा कॉमन है, रियल लाइफ में भी बहुत ज्यादा कॉमन है। तो इस वजह से यहां से क्वेश्चन आना तो बहुत ही ज्यादा, अ, चांसेस है यहां से क्वेश्चन आने का। हर एग्जाम में आया है तो तुम्हारे भी एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो इस वजह से ध्यान से पढ़ लेना। कुछ और कंडीशंस है। Exemption is not available to the assessee who lives in his own house. अरे ये क्या बोल दिया, कंपनी तो बोलता है कि तुम्हें जो करना है करो पैसे का, लेकिन अगर तुम अपने खुद के घर में रह रहे हो और फिर भी तुम कंपनी से पैसा ले रहे हो तब तो तुम्हें एग्जम्पशन नहीं मिलेगा, तुम्हें पूरे पैसे के ऊपर जो भी INCOME TAX आ रहा है एज पर कैलकुलेशन वो तुम्हें पे करना पड़ेगा। तो ये तो जेन्युइन बात है, ये तो सही बात है, ऐसा तो होना ही चाहिए। ये क्या गलत है, तुम उधर कंपनी से पैसा ले लो टैक्स के नाम का, ये हाउस रेंट अलाउंस के नाम का, और इधर तुम खुद के घर में रह लो, ये क्या मजाक हुआ। तो इस वजह से सरकार का ये पॉइंट तो पूरा 100% वैलिड है कि अगर तुम खुद के घर पे रह रहे हो तब तो तुम्हारे लिए हाउस रेंट अलाउंस पूरा का पूरा इनकम है और वो पैसा पे पूरा टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। और in the house Which he has not incurred the expenditure of rent. या फिर तुम किसी ऐसे इंसान के घर पे रह रहे हो जहां पर तुम्हें रेंट देना नहीं पड़ रहा है। जैसे होता है ना, हम कभी कभार दोस्त के घर में रह लेते हैं, या हम हमारे कोई रिश्तेदार का घर है जो खाली पड़ा है, हम उनसे चाबी मांग लाते हैं और रहने लग जाते हैं, तो उस केस में भी तुम्हें एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। लेकिन एग्जेम्पशन कब मिल रहा है? एग्जेम्पशन तभी मिलेगा जब तुम रेंटेड घर पे रह रहे हो। अदरवाइज सर सरकार को पता कैसे चलेगा मैं रेंटेड घर पे रह रहा हूं? कभी रेंट में घर लेने गए हो? ऐसे ही मिल जाता है? क्या बोलते हैं, एग्रीमेंट करना पड़ेगा, कोर्ट में एग्रीमेंट करना पड़ेगा। तो उस एग्रीमेंट के बेसिस पे सरकार को पता चल जाएगा कि तुमने क्या किया है, एग्रीमेंट किया है या नहीं किया है। अगर तुमने एग्रीमेंट नहीं किया है मतलब तुम रेंट पे नहीं कर रहे हो, अगर तुमने एग्रीमेंट किया है मतलब तुमने, तुमको रेंट पे करना पड़ेगा। ठीक है, चलो ये बात तो सही है। Next, salary for this purpose means basic salary and dearness allowance. अगर जो यहां पर सैलरी वर्ड लिखा था 10% ऑफ द सैलरी, अब ये 10% ऑफ सैलरी कैसे कैलकुलेट करें? 10% ऑफ सैलरी का मतलब सैलरी में दो चीज ऐड होगा, एक तो सैलरी होगा और दूसरा डियरनेस अलाउंस होगा। और वो डियरनेस अलाउंस भी कब ऐड होगा? अगर तुम्हारा टर्म्स एंड कंडीशन, जो एम्प्लॉयमेंट का टर्म्स एंड कंडीशन है, जब भी किसी कंपनी में जॉब करने जाओगे ना, कंपनी वाले तुम्हें एक बड़ा सा पेपर देंगे टर्म्स एंड कंडीशन का। याद करो, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करते हो ना और ओके करते हो। वो टर्म्स एंड कंडीशन में अगर लिखा हुआ है कि तुम्हारा सैलरी में डियरनेस अलाउंस को ऐड किया जाएगा तभी ऐड किया जाए, अदरवाइज ऐड किया नहीं जाएगा। ठीक है, and commission as fixed percentage of turnover, या फिर तुम टर्नओवर का फिक्स कमीशन ले रहे हो। जो ये बड़े-बड़े मैनेजर्स लोग होते हैं, जैसे कि इन्फोसिस का जो मैनेजर है, जो टाटा कंपनीज के मैनेजर्स लोग हैं, क्या वो लोगों का सैलरी ऐसा फिक्स होता है? उनका सैलरी वेरिएबल होता है, मतलब उनका सैलरी एक तो फिक्स अमाउंट, मिनिमम अमाउंट एक फिक्स होता है, उसके बाद का जो बाकी का अमाउंट है वो परसेंटेज ऑफ टर्नओवर के बेसिस पे आता है कि अगर कंपनी का टर्नओवर ज्यादा हुआ, सेल्स ज्यादा हुआ, तो तुम्हारा सैलरी भी ज्यादा होगा। जो कमीशन सिस्टम होता है ना टर्नओवर पे, अगर तुम अच्छा बिजनेस लेकर आ रहे हो, ऑर्डर्स लेकर आ रहे हो, तो तुम्हें कमीशन भी ज्यादा मिलेगा। तो अगर उस प्रकार का तुम्हारा एग्रीमेंट है एम्प्लॉय के, एम्प्लॉयर के साथ, तब तुम्हारा कमीशन भी सैलरी का हिस्सा है और उसे हम ऐड कर लेंगे। बात समझ में आ गया? हाँ सर, बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो गया सिचुएशन। सर एक नंबर करा दो फटाफट से। हाँ एक पॉइंट और पढ़ते हैं, फिर हम इलस्ट्रेशन करेंगे। Illustration number 1, Relevant period means the period during which the said accommodation was occupied by the assessee during the previous year. जिस टाइम पीरियड पे वो लिया, मतलब थर्ड पॉइंट ऐसा कुछ खास पॉइंट है नहीं, तो हम लोग थर्ड पॉइंट को एक बार आगे बढ़ सकते हैं डायरेक्टली। अब हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले, यहाँ पर हमको बहुत सारा डेटा दिया इलस्ट्रेशन नंबर 1 में, हम इसको सॉल्व करेंगे और हम लोग हाउस रेंट अलाउंस का एग्जेम्पशन को निकालेंगे और चेक करेंगे कि कितना टैक्स लगेगा और कितना नहीं लगेगा। ठीक है, देखो राज, मिस्टर राजकुमार, हीरो का नाम लग रहा है Rajkumar. Mister Rajkumar has following receipt from his employer. उसका एम्प्लॉयर उसको ये इस तरीके से पैसे देता था। चालीस हजार रुपए पर मंथ का तो सैलरी था, डियरनेस अलाउंस था सिक्स थाउजेंड पर मंथ, ये सब पर मंथ है। कमीशन लेकिन पर एनम दिया हुआ है, साल का पचास हजार रुपए का कमीशन आता था, ठीक है। Motor car for personal use, personal use के लिए गाड़ी भी देकर रखा है। Expenses met by the employer, अरे तेल भी भरवा कर देता है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बड़ी कंपनी में काम कर रहा है। पंद्रह सौ रुपए का हर महीने गाड़ी का खर्चा आ जाता है, जो कौन पे करता है? एम्प्लॉयर पे करता है। हाउस रेंट अलाउंस, इसी का तो बात हो रहा था। हाउस रेंट अलाउंस कितने का है? पंद्रह हजार रुपए का हाउस रेंट अलाउंस है। हर महीने पंद्रह हजार रुपए घर के रेंट के नाम का कंपनी किसको दे रहा है? अपने एम्प्लॉय को पे कर रहा है। तो क्या ये पंद्रह हजार रुपए पे टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा? लगेगा तो कितना लगेगा, कितना नहीं लगेगा, उसी का कैलकुलेशन हम लोग करने वाले। अब इसके बाद find out the amount of H R A eligible for exemption to mister Raj assuming that he paid a rent of sixteen thousand per month. वो जिस घर में रहता था उस घर का भाड़ा कितना था? सोलह हजार रुपए था। कंपनी सिर्फ कितना दे रहा था? पंद्रह हजार दे रहा था। भाड़ा कितना था? सोलह हजार रुपए था। For his accommodation at Kanpur, अरे ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है, कहां पर रहता था वो? कानपुर में। तो क्या कानपुर हमारे चार सिटीज में आता है? दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई नहीं आता, मतलब अदर सिटी का रूल एप्लीकेबल होगा। अदर सिटी में क्या डिफरेंट था? सिर्फ फोर्टी परसेंट डिफरेंट था और कुछ भी डिफरेंट नहीं था। तो वो कानपुर में रहता है। DA forms part of salary for retirement benefit. देखो देखो देखो, ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। Dearness allowance forms part of salary, ये कहां लिखा हुआ था? ये terms and condition, point number two. Point number two क्या बोला? अगर if provided in terms of employment, अगर टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट में लिखा हुआ है कि डियरनेस अलाउंस तुम्हारे सैलरी का ही हिस्सा है, तब जाकर जो सैलरी कैलकुलेशन होगा उसमें क्या क्या ऐड करेंगे? सैलरी, डियरनेस अलाउंस और कमीशन। अगर डियरनेस अलाउंस सैलरी का हिस्सा नहीं है तो डियरनेस अलाउंस को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो यहां पर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? Dearness allowance forms part of salary, मतलब उसको सैलरी के साथ इंक्लूड कर दो। तो हम क्या ऐसा लिख सकते हैं? इसका सैलरी दोनों को मिलाकर फोर्टी सिक्स थाउजेंड था, लिख सकते हैं, क्योंकि डियरनेस अलाउंस अगर सैलरी का हिस्सा है तो फिर उसी में ऐड कर दो ना, अलग से क्यों लिख रहे हो? डियरनेस अलाउंस क्या होता है? महंगाई भत्ता। महंगाई भत्ता मतलब जो कॉस्ट चीजें महंगी होते जा रही है उसको कंपेंसेट करने के लिए कंपनी क्या करता है, अपने एम्प्लॉइज लोगों को डियरनेस अलाउंस देता है। ठीक है, हाँ सर, हाँ समझ में आ गया। कमीशन क्या ऐड होगा? हाँ कमीशन भी ऐड होगा। तो एक काम करते हैं, एग्जम्पशन निकालते हैं। सबसे पहले तो हाउस रेंट हम हमेशा ईयरली कैलकुलेशन करेंगे। तो साल भर का एचआरए कितना हो गया?
एक लाख अस्सी हजार रुपए। तो एक लाख अस्सी हजार रुपए एग्जाम एच आर ए हो गया। अब हमें उसमें से एग्जेम्पशन को माइनस करना है। अभी एग्जेम्पशन का कैलकुलेशन करेंगे। क्या क्या कंडीशन था? तीन कंडीशन था। पहला कंडीशन, पहला कंडीशन क्या था? Actual amount of rent paid या एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, दोनों में से जो भी। तो हमको कितना रुपए मिला एच आर ए के नाम का? हमें एच आर ए के नाम का पंद्रह हजार रुपए मिला। एक्चुअल अमाउंट रिसीव पंद्रह हजार इंटू बारह, एक लाख अस्सी हजार रुपए। पहला लिमिट आ गया एक अस्सी। दूसरा limit rent paid minus ten percent of salary, rent paid minus ten percent, rent कितना पे किए? सोलह हजार इंटू बारह, रेंट कितना था? सोलह हजार इंटू बारह minus ten percent of salary. अब सैलरी में कौन कौन आएगा? अब सैलरी में सर फोर्टी थाउजेंड तो सैलरी था, प्लस छह हजार डियरनेस अलाउंस था, ये सारा क्या था? पर मंथ था। अरे हाँ, ये तो पर मंथ था। अब इसको हम लोग क्या करेंगे? ऐड कर देंगे। ये क्या बात हुई, ये क्या बात हुई, ये क्या बात, ओहो ये बात है। क्या बात है? कमीशन इंक्लूड करना है या नहीं करना है उसके लिए भी क्वेश्चन में लिखा होना चाहिए। तो इस केस में क्वेश्चन में किसके बारे में लिखा हुआ है? डियरनेस अलाउंस के बारे में लिखा हुआ है, कमीशन के बारे में लिखा हुआ नहीं है। तो कमीशन सैलरी में ऐड नहीं होगा। तो हम लोग क्या करेंगे? Forty thousand plus six six thousand into twelve, तो ये कितना आ गया हमारा? ये हमारा आ गया ten percent of forty six thousand into twelve, तो ये आ जाता है फिफ्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। और ये था one lakh ninety two thousand, दोनों को माइनस कर दो, कितना आ गया? One lakh thirty six thousand eight hundred. और third forty percent of salary. अब ये फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी मतलब forty percent of forty six thousand into twelve. Forty six कहां से आया? चालीस हजार सैलरी का, छह हजार डियरनेस अलाउंस का, टोटल आ गया फोर्टी सिक्स थाउजेंड। तो forty six thousand into twelve, इसका फोर्टी परसेंट, तो ये आ गया दो लाख बीस हजार। अब कौन सा एग्जम्पशन मिलेगा? ये तीनों में से जो सबसे कम होगा। क्यों ऐसा किया गवर्नमेंट? तुम्हें फंसाने के लिए। गवर्नमेंट तुम जितना चालाकी करोगे गवर्नमेंट तुम्हें उसी तरीके से फंसा देगा। ठीक है, एक रियल लाइफ सिचुएशन बताऊं, गवर्नमेंट क्या किया था, अगर तुम गूगल में भी जाकर सोचोगे, गवर्नमेंट इतना चालाक है और इतना बदमाश आदमी है, वो क्या किया, थोड़े दिन पहले एक INCOME TAX का स्कीम लेकर आया और क्या बोला, अगर तुम्हारे पास ब्लैक मनी है तो इनकम डिक्लेरेशन स्कीम, नाम था इनकम डिक्लेरेशन स्कीम, गूगल करके देख लेना दिख जाएगा, अभी रिसेंटली आया था। इनकम डिक्लेरेशन स्कीम के अकॉर्डिंग तुम अपने ब्लैक मनी पे टैक्स देकर बच सकते हो। अगर तुम्हें अपने पापों, पाप किए हुए उस पे अगर तुम्हें माफी चाहते हो क्योंकि ब्लैक मनी पे क्या है पता है, एक तो टैक्स लगेगा, साथ में जेल भी होगा। तो गवर्नमेंट क्या बोला, अभी हम एक स्कीम लेकर आ रहे हैं, उस स्कीम के अकॉर्डिंग अगर तुम्हारे पास बहुत सारा ब्लैक मनी है तो तुम क्या करो, टैक्स गवर्नमेंट को दे दो और अब आराम से खुले में जिंदगी जियो, तुम्हें कोई कुछ नहीं करेगा। खुद आकर सामने अपने पापों का प्रायश्चित कर लो, टैक्स भर दो और तुम्हें दुनिया का कोई भी आदमी कुछ भी नहीं करेगा। गवर्नमेंट क्या किया उसके बाद पता है, बहुत सारे लोगों को मजा आया, बहुत सारे लोग क्या किए, निकल पड़े पैसा लेकर बोरा बोरा में भरकर और INCOME TAX डिपार्टमेंट पहुंच गए, ये रहा मेरा ब्लैक मनी, ये रहा मेरा ब्लैक मनी, और बहुत सारा टैक्स भर के सारे ब्लैक मनी में वो लोग व्हाइट मनी में कन्वर्ट कर लिए और टैक्स पे जो भी टैक्स आ रहा था उसको गवर्नमेंट को दे दिए, उनको टैक्स देने में दिक्कत नहीं था। गवर्नमेंट क्या किया पता है, उसी के नेक्स्ट ईयर जो इंसान फिर से उतना टैक्स नहीं भरा उनके यहां पे INCOME TAX का रेड कर दिया। लो भाई ये क्या बात हुआ, एक तो हम पापों का प्रायश्चित करने के लिए गवर्नमेंट जानबूझकर हमारा ब्लैक मनी को लेकर, मान लो मेरे पास पांच करोड़ ब्लैक मनी था, मैं उसमें से दो करोड़ रुपए लेकर INCOME TAX डिपार्टमेंट पहुंच गया और बोला ये दो करोड़ रुपए मेरा ब्लैक मनी है, इसको ले लो, टैक्स के नाम पे इसमें से जो भी टैक्स बनता है ले लो। तो गवर्नमेंट को क्या डाउट हुआ, इस इंसान के पास और भी है, ये झूठ बोल रहा है। एक तो मैं सच बोलने आया था, एक तो मैं बताने आया था तुमको कि मेरे पास ब्लैक मनी है, ले लो, टैक्स ले लो और मुझे जाने दो। लेकिन गवर्नमेंट को क्या लगा, इसके पास और बहुत सारा पैसा है। फिर गवर्नमेंट क्या किया, मेरे घर पे टैक्स का रेड, ऐसा मेरे साथ नहीं हुआ, ऐसा लोगों के साथ हुआ, गवर्नमेंट उस पर रेड कर दिया, INCOME TAX का रेड लगा दिया। जब INCOME TAX का रेड हुआ तो उनमें से बहुत सारे लोगों को पछतावा हुआ कि हम तो सच बोलने गए थे डिपार्टमेंट, लेकिन फिर भी डिपार्टमेंट वाला हमको रेड कर दिया। तो गवर्नमेंट तुम जितने तरीके से बचकर भागना चाहोगे, गवर्नमेंट तुम्हें उतने तरीके से पकड़ के ले आएगा। बहुत ही मजेदार सब्जेक्ट है INCOME TAX, ठीक है, बहुत मजा आएगा सीरियसली पढ़ना, और लाइफ में भी बहुत काम आने वाला है, क्योंकि लाइफ में फ्यूचर में तुम सभी के पास बहुत पैसा होगा, तुम लोग बहुत पैसा कमाने वाले, कोई कुछ करेगा, कोई कुछ करेगा, कोई कुछ करेगा, कोई कुछ करेगा, अरे कुछ नहीं तो कोई चोरी चकारी करके पैसा लाएगा, लेकिन पैसा तो सभी के पास होगा। तो INCOME TAX भी होगा, जब पैसा होगा तो INCOME TAX भी होगा, और तुम जब INCOME TAX पढ़ोगे तो तुम्हें मजा आएगा, क्योंकि तुम्हारे पास फ्यूचर में पैसा होने वाला है, ठीक है। तो पढ़ो अब अच्छे से। देखो तीन प्रकार का लिमिट निकल कर आया, पहला था एक लाख अस्सी, दूसरा था one thirty six eight hundred, तीसरा था two lakh twenty thousand eight hundred. अब यहां पर क्या करना है, ये तीनों में से सबसे मिनिमम जो होगा, कौन सा minimum, one lakh thirty six thousand eight hundred, उतना तुम्हें एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा, बाकी के पे ऊपर टैक्स लग जाएगा। तो तुम्हें मिला कितना था वन लाख एटी, उसमें से एग्जेम्प्ट कितना हो गया one lakh thirty six thousand eight hundred, तो बाकी फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को। तुम बचकर जा नहीं सकते, फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर तुम्हें टैक्स देना पड़ जाएगा। बात समझ में आया?
बात समझ में आया या नहीं आया? हाँ सर समझ में आ गया। तो हाउस रेंट अलाउंस का मेरे हिसाब से कॉन्सेप्ट सभी का क्लियर है, ठीक है। इसके बाद आता है स्पेशल पर्पस अलाउंसेस या स्पेशल अलाउंसेस। अब ये टॉपिक बहुत बड़ा है, मैं तो सोच रहा था आज ही इसको खत्म कर दूंगा, लेकिन अगर मैं इस टॉपिक को अभी पकड़ लेता हूं तो शायद तुम लोगों के दिमाग में ये टॉपिक घुसेगा नहीं, क्योंकि एक टॉपिक तुम फ्रेशली पढ़े हो हाउस रेंट अलाउंस का, जो कि बहुत ही मजेदार और बहुत ही अच्छा टॉपिक है। तो एक काम करो, आज के लिए हम यहीं पर स्टॉप करते हैं। इसके बाद वाला टॉपिक मतलब special allowances to meet expenses relating to duties of personnel, मतलब ये जो हम स्पेशल अलाउंस का टॉपिक पढ़े ये वाला, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर में पढ़ेंगे, ठीक है। I think मुझे जो याद आ रहा है मैं चेक कर लेता हूं एक सेकंड के लिए, सभी लोग, अ, भगवान को याद करेंगे और तब तक मैं एक छोटा सा काम करूंगा। सब लोग भगवान की याद करें, सोच को आंख बंद करो, मंदिर में हो तुम, भगवान की पूजा करो। सर पूजा कौन है? पूजा कोई नहीं, नालायक पूजा, भगवान की पूजा करनी है। तो ये है वीडियो नंबर 17, मैं चेक कर रहा था ये वीडियो नंबर कितना है, ये है 17 नंबर वीडियो, जिसमें हम लोग क्या पढ़े हैं, जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं हाउस रेंट अलाउंसेस, ये है 17 नंबर वीडियो। नेक्स्ट 18 नंबर वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे स्पेशल अलाउंसेस अंडर सेक्शन 1014, ठीक है। 1014 का मतलब मेन सेक्शन तो 10 है, अंदर का सब सेक्शन है 14, ठीक है। तो ये हम लोग पढ़ेंगे वीडियो नंबर 18 के अंदर में। उसके बाद हम लोग 19 में पढ़ेंगे फुल्ली एग्जेम्प्ट अलाउंसेस, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग यहीं पर स्टॉप करते हैं, इसके बाद का सारा टॉपिक हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ध्यान रखना लिंक सभी चीजों का दिया हुआ है और दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना ताकि सभी लोगों को ये क्लासेस का बेनिफिट मिल पाए। हम पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाएंगे, एक एक करके लाइन बाय लाइन मैं सभी वीडियो को स्पेशली रिकॉर्ड करूंगा तुम bcom के बच्चों के लिए, और मैं यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूंगा। धीरे धीरे हम सभी सब्जेक्ट को कवर कर लेंगे। ऑल ओवर इंडिया में जितना भी bcom का, अ, यूनिवर्सिटीज है उनके जितने भी सिलेबस है सभी को कवर कर लेंगे। मोस्टली 90% सिलेबस तो अगर हम जो अभी इतने सारे प्लेलिस्ट है उसको कंप्लीट करेंगे तो ही हो जाएगा, कुछ दो चार सब्जेक्ट बच जाएगा इधर उधर के यूनिवर्सिटी का, उसको भी हम लोग कवर करेंगे। तो तुम सोच कर रखो कि हम, अगर तुम COMMERCE लिए हो, अगर तुम COMMERCE के बच्चे हो तो तुम्हारे पढ़ाई का जिम्मेदारी हमारा है, क्योंकि हमारा इलेवन ट्वेल्थ का अलग चैनल है, सीबीएसई का अलग चैनल है, इलेवन ट्वेल्थ का, सीएचएसई का अलग चैनल है। अगर तुम सीबीएसई के हो तो सीबीएसई चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, सीएचएसई के हो तो सीएचएसई चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, और bcom के चैनल यहां पर है, तो यहां पर तुम्हें ओवरऑल सभी नॉलेज मिल जाएगा COMMERCE से रिलेटेड, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ से जरूर से शेयर करना, क्योंकि जितने ज्यादा शेयर हो गए उतने सारे लोग इस वीडियोस को देखेंगे, जिससे हमें और मोटिवेशन मिलेगा तुम्हारे लिए नए-नए वीडियो लेकर आने का, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी का डिस्कशन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। Bye bye.